Hello dear student, my name is Vicky Kumar Bahadur और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rahul commerce academy में। झारखंड एकेडमिक काउंसिल क्लास 11 के सभी स्टूडेंट्स को मैं इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि आप सभी लोगों का क्लास 11 term 1 का एग्ज़ाम 7 मई से शुरू हो जाएगा। 7 मई, 8 मई और 9 मई, 3 दिन आप लोगों का एग्ज़ाम होगा और तीनों एग्ज़ाम इन तीनों दिनों में ही आप लोगों के जो जितने भी कोर पेपर, एडिशनल पेपर या इलेक्टिव पेपर के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, सारे सब्जेक्ट्स का एग्जाम आप लोगों का हो जाएगा। यानी 7 मई, 8 मई और 9 मई 3 दिन आप लोगों का क्लास 11 का term 1 का एग्जाम होगा। इसके बाद term 2 का एग्जाम जून के महीने में लिया जाएगा। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि term 1 का एग्जाम में अगर आप लोग अच्छे नंबर से पास होना चाहते हैं तो झारखंड एकेडमिक काउंसिल jac board ने क्लास 11 के term 1 exam के लिए जितने भी सब्जेक्ट्स के model paper के सेट्स डाले हैं, उन सारे सब्जेक्ट्स के model paper को करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप सारे सब्जेक्ट्स के model paper को अच्छे तरीके से करते हैं तो इसी model paper के बेस पे ही एग्जाम में आप लोग को क्वेश्चन पूछा जाएगा। और अगर आप सारे मॉडल पेपर्स का एक एक क्वेश्चन अच्छे से करते हैं तो आप लोग का एग्जाम में बहुत ही अच्छा नंबर आएगा। इससे पहले आज जो हम सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं वो है ETP। ETP यानी एंटरप्रेन्योरशिप, उद्यमिता, इसका सेट 2 करेंगे। इससे पहले मैंने आप लोगों को ETP का सेट 1 का वीडियो अपलोड कर चुका हूं। साथ ही साथ हम लोगों ने बिजनेस स्टडी का सेट 1, सेट 2, अकाउंटेंसी का सेट 1 और सेट 2, इंग्लिश का सेट 1 और सेट 2 और ETP set 1 का वीडियो ऑलरेडी अपलोड है। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो इस वीडियोस को पूरा देखने के बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उस पूरे, पूरा लिस्ट का लिंक दे दूंगा, वहां से जा करके आप एक एक वीडियोस को ध्यान से देखिएगा। और मेरा रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप लोग अगर एग्जाम में अच्छा नंबर से पास होना चाहते हैं तो जैक का model paper का एक एक सब्जेक्ट्स का एक एक model paper के एक एक सेट का हर एक क्वेश्चन को जरूर करके जाइएगा। एग्जाम में उसी के बेस पे क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम सब पढ़ने वाले हैं क्लास 11 का उद्यमिता यानी ETP का आज हम लोग सेट 2 करने वाले हैं। ठीक है, मैं इस वीडियो में हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ाऊंगा, तो ये वीडियो हिंदी वाले स्टूडेंट और इंग्लिश वाले स्टूडेंट दोनों देख के अच्छे तरीके से समझ जाइएगा। बहुत ही ईजी और बहुत सरल शब्दों में मैं आपको ETP को एक्सप्लेन करूंगा। चलो आओ आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन। देखो, पहला क्वेश्चन में यहाँ पे बोला गया है उपक्रम चयन के आवश्यक तत्व हैं, essential elements of selection of an entrepreneur. इसका मतलब है अगर आप एक ETP, एक एंटरप्राइजेस को स्टार्ट करना चाहते हो तो आपके पास कौन सा बेसिक एलिमेंट्स या इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स होना चाहिए। पहला, गोपनीयता, सीक्रेसी, व्यावसायिक क्रिया यानी एक बिजनेस एक्टिविटी होना चाहिए, परिचालन का क्षेत्र, एरिया of operation. तो देखो जब कभी भी आप एक उपक्रम का चयन करना चाहते हो तो आपके पास ये सारी चीज़ों का होना आवश्यक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है? चलो आओ क्वेश्चन नंबर टू पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पे बोला गया है उद्यमिता में इनमें से कौन उपयोगी है, which one is more useful and entrepreneurship. Entrepreneurship देखो एंटरप्रेन्योरशिप में सबसे अधिक उपयोगी होता है क्रिएटिव माइंड, यानी अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप यानी आप एक उद्यमिता चलाना चाहते हो तो आपके पास एक क्रिएटिव माइंड्स का होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि जब आपके पास क्रिएटिव माइंड होगा तभी आप एंटरप्रेन्योरशिप में उद्यमिता में नए नए आइडियाज़ को ला सकते हैं और बहुत ही जल्दी सक्सेस पा सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा मेरा ऑप्शन डी। क्या होगा जी इसका राइट आंसर? ऑप्शन डी होगा। सृजनशील व्यक्ति यानी एक क्रिएटिव इंडिविजुअल, एक ऐसा व्यक्ति का होना आवश्यक है जिसका एक माइंड क्रिएटिव माइंड हो उसका। ठीक है, चलो आओ आगे बढ़ते हैं। ये रहा question number three. Question number three पे बोला गया है यहाँ पे उद्यमिता खेल है, entrepreneurship is a game of. Entrepreneurship जो है वो किस चीज़ का गेम है? ऑप्शन ए धन का, समय का, चतुर्य का या इनमें से कोई नहीं। तो याद रखना आप लोग, entrepreneurship is a game of risk skills, entrepreneurship is a game of skills यानी एंटरप्रेन्योरशिप उद्यमिता चतुर्य का खेल है, यानी बुद्धि का। आपके पास जितना ज़्यादा बुद्धि होगा, जितना ज़्यादा आपका स्किल होगा, आप उतना ही अच्छे तरीके से एंटरप्रेन्योरशिप को चला सकते हो। तो entrepreneurship is a game of skill. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पे बोला गया है यहाँ पे जापान में बल दिया जाता है, in Japan stress is given for, यानी जापान में किस तरीके का ट्रेनिंग पे जो है वो बल दिया जाता है। तो याद रखिएगा आप लोग, जापान में बल दिया जाता है कार्य स्थल प्रशिक्षण यानी ऑन द जॉब ट्रेनिंग। ठीक है, इस पे बल दिया जाता है, किस पे? जापान पे। लेकिन अगर यही क्वेश्चन पे आपको अगर ये पूछा कि इंडिया में किस चीज़ पे बल दिया जाता है, तो याद रखना इंडिया पे बल दिया जाता है प्रशिक्षण केंद्र प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग सेंटर ट्रेनिंग। ये तब होगा जब पूछा जाए आपको कि किस पे बल दिया जाता है, इंडिया पे। जब बोलेगा कि इंडिया पे किस पे बल दिया जाता है तो याद रखना ऑप्शन सी। लेकिन यहाँ जापान बोला तो जापान पे बल दिया जाता है कार्य स्थल प्रशिक्षण यानी ऑन द जॉब ट्रेनिंग. ठीक है, चलो आओ क्वेश्चन नंबर फाइव में जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ लिखा गया है उद्यमिता रोजगार के अवसर में करता है, एंटरप्रेन्योर्स इन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़। ये इसका सेट वन में भी क्वेश्चन पूछा गया है। देखो अगर ज़्यादा से ज़्यादा एंटरप्रेन्योर्स होगा यानी ज़्यादा से ज़्यादा अगर उद्यमिता होगा तो इससे जो एम्प्लॉयमेंट है यानी जो इससे रोजगार है, रोजगार में क्या होगा, वृद्धि होगा। जितना से जितना ज़्यादा जितना से ज़्यादा आपका एंटरप्रेन्योर आएगा उतना ही ज़्यादा आपका एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। चलो आओ क्वेश्चन नंबर सिक्स पे बोला गया है व्यवसाय का उद्देश्य है ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस। देखो बिजनेस का ऑब्जेक्टिव होता है सर्विस भी देना और सर्विस के साथ साथ प्रॉफिट कमाना, यानी व्यवसाय का उद्देश्य है सेवा देना और सेवा दे करके लाभ कमाना। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, सेवा और लाभ दोनों। ठीक है, बिजनेस का ऑब्जेक्टिव सर्विस प्रोवाइड करना भी होता है और सर्विस के साथ साथ प्रॉफिट अर्न करना भी इसका ऑब्जेक्टिव होता है। चलो आओ क्वेश्चन नंबर सेवन पे बोला गया है व्यवसायिक जोखिम का अर्थ है the meaning of business risk. देखो बिजनेस जोखिम का मतलब होता है कि बिजनेस रिस्क का मतलब होता है कि बिजनेस में लॉस होने के चांसेस। अगर आपका बिजनेस में लॉस होने के चांसेस है तो लॉस होने का चांसेस ही बिजनेस रिस्क कहलाता है। तो व्यवसायिक जोखिम का क्या अर्थ है? तो सर व्यवसायिक जोखिम का अर्थ है हानि की संभावना, यानी चांसेस ऑफ जोखिम। ठीक है, ये ऑप्शन होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, चलो आठ नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है, हम्म, बोला गया है वह क्रिया जो लाभ कमाने के उद्देश्य से की जाती है। बोला गया है the activities done for profit motive are called, यानी अगर आप ऐसा कोई भी कार्य करते हो, कोई भी ऐसा एक्टिविटी करते हो जिस एक्टिविटी का पीछे या जिस कार्य के पीछे आपका उद्देश्य लाभ कमाना होगा, प्रॉफिट अर्निंग करना होगा, तो ऐसा उद्देश्य जिसका उद्देश्य लाभ कमाना होता है आर्थिक क्रिया कहलाती है। ठीक है, which activities are motive to earn money is called economic activity. कोई भी ऐसा एक्टिविटी जिसका मोटिव प्रॉफिट कमाना हो वो आपके लिए इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाएगा। ठीक, और अगर इसी को रिपीट करके या पलट के पूछता कि ऐसा उद्देश्य, ऐसा कार्य जिसका उद्देश्य लाभ कमाना नहीं होता है, तो वो आपके लिए अनार्थिक क्रिया कहलाता है, यानी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज। ठीक है, चलो नाइन नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है आचार संहिता में सम्मिलित नहीं किया जाता। Code of conduct does not include. Code of conduct में क्या इंक्लूड नहीं किया जाता? तो कोड ऑफ कंडक्ट में इंक्लूड नहीं किया जाता है बेईमानी, यानी कि डिसऑनेस्टी, यानी बेईमानी जो है ये कोड ऑफ कंडक्ट में ऐड नहीं किया जाता है। ठीक है, चलो आओ दस नंबर क्वेश्चन में बोला लघु उपक्रमों के प्रति राज्य सरकार की दृष्टिकोण है, attitude of state government toward small units is. देखो पहले ये समझ लो, लघु उद्योग ऐसा उद्योग होता है जिसका मिनिमम इन्वेस्टमेंट आपका पाँच करोड़ तक का होता है। ठीक है, और ये जो लघु उद्योग होता है इस उद्योग का पूरा ध्यान जो है स्टेट गवर्नमेंट यानी राज्य सरकार इस उद्योगों पर ध्यान रखता है, यानी इस उद्योग को चलाने के लिए पूंजी का निर्माण करना, कैपिटल स्ट्रक्चर करना, उसके लिए नए नए प्लानिंग्स लेकर के आना, नए नए इन्वायरमेंट लेकर के आना, मार्केटिंग प्रोवाइड करना, यानी पूरा तरीके से जो स्मॉल इंडस्ट्रीज होता है उसको कंट्रोल करना, चलाने का काम स्टेट गवर्नमेंट का होता है और स्टेट गवर्नमेंट इसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखता है। तो वही क्वेश्चन पूछा गया कि लघु उपक्रमों के प्रति राज्य सरकार की दृष्टि है, attitude of state government toward small units is positive. कौन सा एटीट्यूड है? पॉजिटिव, यानी सकारात्मक। सरकार इसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा ध्यान देती है। ठीक है, कौन सरकार? राज्य सरकार।
आइए ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे पूछा गया है आपका, बोला गया है भारत में उद्यमिता विकास कार्यक्रम है। In India entrepreneurs entrepreneurial development programme is. Entrepreneur development programme मैंने आपको सेट वन में भी बताया था, इसको फुल फॉर्म में बोला जाता है पी डी पी, ठीक है, सॉरी ई डी पी। क्या बोला जाता है? E D P, entrepreneur development programme. क्या बोला जाएगा इसको जी? ई डी पी बोला जाएगा। तो क्वेश्चन ये बोल रहा है कि ई डी पी जो है ये भारत में होना क्या है? आवश्यक है, नेसेसरी है, क्योंकि इंडिया में ई टी पी यानी एंटरप्रेन्योरशिप का फ्यूचर बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है। तो उन लोगों को ट्रेनिंग देना, उन लोगों को स्किल्स सिखाना, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बताना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो भारत में ई डी पी प्रोग्राम का होना बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी है, यानी आवश्यक है। चलो आगे बढ़ते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है यहाँ पे भारतीय उद्योगों के संबंध में उद्यमिता है, बोला गया है in relations to Indian industry entrepreneurs is, यानी भारत का जो एंटरप्रेन्योर है, भारत का जो इंडस्ट्री है, उद्योग है, उसके लिए ETP का होना क्या है? एकदम आवश्यक है, नेसेसरी, चाहिए ही चाहिए। अगर भारत का डेवलपमेंट करना है, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट करना है, तो इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट का होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। और इंडस्ट्रीज़ के लिए ETP का होना, एंटरप्रेन्योरशिप का होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, नेसेसरी है। ठीक है, आगे तेरह नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है एक सच्चे अभिप्रेरित उद्यमिता की विशेषताएं हैं, characteristics of a truly motivated entrepreneurs. देखो ट्रूली मोटिव एंटरप्रेन्योरशिप के पास ना ये सब क्वालिटी पाया जाना चाहिए, सब क्वालिटी। शांत स्वभाव का होना चाहिए यानी कूल नेचर का होना चाहिए, जोखिम का खिलाड़ी यानी प्लेयर ऑफ रिस्क, रिस्क लेने वाला होना चाहिए, असंभव को संभव बनाने वाला, convert the impossible to possible, यानी ये सारा क्वालिटी उसके अंदर पाया जाना चाहिए, तभी वो एक अच्छा मोटिवेटेड एंटरप्रेन्योर कहलाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे बोला गया आर्थिक विकास की अवस्था कौन सी है। इसको इंग्लिश में छूट गया, ये इंग्लिश में इसका मीनिंग होगा कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट का स्टेज कौन सा है, which are the which are the stage of economic development. तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में ये सब होना चाहिए, एक एंटरप्रेन्योरशिप के पास ये सब क्वालिटी का पाया जाना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन डी, ये सब चीज़ उसके पास पाया जाना चाहिए। ठीक है, चलो आगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे बोला गया लघु स्तरीय उद्योगों में विनियोग सीमा है, in investment limits of S S I does not exceed. S S I का मतलब होता है small sector industry, small sector industry या स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। ठीक है, अब मैंने आपको अभी अभी बताया था कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में आ जो इन्वेस्टमेंट का कैपेसिटी होता है वो पाँच करोड़ तक का होता है। ठीक है, फाइव करोड़, उससे ज़्यादा नहीं होता है। चलो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है यहाँ पे भारत में लघु उद्योगों का पंजीकरण कराना है। In India registration of small industry is necessary. क्या है? नेसेसरी, आवश्यक है, आपको कराना होगा, अनिवार्य है, सॉरी अनिवार्य नहीं आवश्यक है, करवाना होगा, नेसेसरी है, करवाना होगा रजिस्ट्रेशन आपको।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में बोला गया है, हाँ क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में बोला गया है उद्यमिता का प्रतिफल है, is the reward to an entrepreneur. एक एंटरप्रेन्योर जो है ETP को चलाता है, उतना ज़्यादा रिस्क लेता है, अपने स्किल्स लगाता है, कैपिटल लगाता है, आखिरकार किस लिए वो करता है ये सारा काम? प्रॉफिट अर्निंग के लिए, यानी लाभ कमाने के लिए। यही लाभ ही एक एंटरप्रेन्योर का रिवॉर्ड होता है। ठीक है, चलो अठारह नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है उद्यमिता की विशेषता है, characteristics of an entrepreneur. एक एंटरप्रेन्योर का कैरेक्टरिस्टिक ये सब है, यानी एक एंटरप्रेन्योर में, एक उद्यमिता में ये सारे गुणों का होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। सबसे पहला जोखिम वहन करता यानी रिस्क सहने वाला होना चाहिए। बी नवीन उपक्रमों की स्थापना करने वाला यानी एस्टेब्लिशेस न्यू अंडरस्टैंडिंग। सी पे बोला साधन प्रदान करने वाला, प्रोवाइडर ऑफ रिसोर्सेज, सब क्वालिटी उसमें पाया जाना चाहिए। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं, उन्नीस नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है उद्यमिता की अधिकतम योगदान है, maximum contribution of an entrepreneur is. देखो एक एंटरप्रेन्योर जो है वो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है किसी भी देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, आर्थिक विकास में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन करता है। और ये सेट वन का रिपीटेड क्वेश्चन है। तो देखो जो क्वेश्चंस बार बार सेट में रिपीट हो रहा है ना, उस क्वेश्चंस को आप लोग थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान से लगा करके बनाइएगा, ठीक है, और ज़्यादा से याद रखिएगा। और वीडियो को पूरा देखना, कुछ भी क्वेश्चन में डाउट होगा बेझिझक वीडियो के कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके बोलना, मैं आपके सारे सवालों का जवाब आपको फिर से दूंगा। और आप लोग जो भी subjects का वीडियो चाहते हैं उस subjects के बारे में जरूर मुझे कमेंट करना, मैं सारे subjects का वीडियो आपको जरूर बताऊंगा। और आपके जितने भी दोस्त हैं उन सारे दोस्तों के बीच वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देख करके exam में अच्छा नंबर ला सके। ठीक है, चलो बीस नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है आपका वित्त साधन, वित्त के साधन है, sources of finance, fi sources of finance दोनों होता है, ए और बी दोनों, तो इसका राइट आंसर होगा सी। देखो सोर्सेज ऑफ फाइनेंस बोला ना, तो फाइनेंस होता है एक स्वामी पूंजी यानी ओनर कैपिटल, जो बिजनेस का मालिक होता है वो जो अपना कैपिटल लगाया, और दूसरा ऋण पूंजी यानी लोन कैपिटल। तो ए और बी दोनों सही है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर बीस पे बोला गया है कुशल निर्देशक के लिए अभिप्रेरणा है, to efficient direction motivation is. अगर आप डायरेक्ट इफेक्टिव डायरेक्शन चाहते हैं तो इसके लिए मोटिवेशन का होना आवश्यक है, नेसेसरी है। ठीक है, अगर आप अच्छा डायरेक्शन करना चाहते हो, अच्छा निर्देशन देना चाहते हो, तो अभिप्रेरण का होना आवश्यक होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे पूछा गया है व्यवसाय है, बिजनेस क्या है, आर्ट्स है यानी कला है, विज्ञान है या दोनों है। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, बिजनेस स्टडी का सबसे इजी क्वेश्चन है ये कि बिजनेस जो होता है वो आर्ट एंड साइंस दोनों होता है। ये ये, ये आंसर तो आप सबको पता ही था। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन पे पूछा गया है आपका नवाचार उत्पन्न करता है, बोला गया है इनोवेशन प्रोड्यूस, इनोवेशन किसको प्रोड्यूस करता है? ऑप्शन ए पे बोला गया है नवीन उत्पाद, नए, अगर आपके पास इनोवेशन होगा तो क्या उससे नया उत्पाद यानी न्यू प्रोडक्शन होगा? बिल्कुल होगा। नए बाजार न्यू मार्केट बनेगा? बिल्कुल बनेगा। नवीन संगठन संरचना न्यू ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बिल्कुल बनेगा। तो तीनों सही है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनोवेशन होने से ये तीनों चीज़ होता है।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे। ट्वेंटी फोर थोड़ा सा क्वेश्चन थोड़ा छोटा है, जूम करते हैं इसके। हम्म, देखो बोला गया है ये नवाचार के स्रोत हैं, सोर्सेस ऑफ इनोवेशन। एक इनोवेशन के सोर्सेस सब होते हैं, यूनिवेस यूनो आ, एक इनोवेशन के सोर्सेस सब होते हैं। आकस्मिक घटना यानी अनएक्सपेक्टेड एक्यूरेट प्रक्रिया की ज़रूरत होती है, व्यवसाय तथा बाजार में परिवर्तन सब होता है। सोर्सेस ऑफ इनोवेशन में ये सब चीज़ पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे, और 25 पे बोला गया है इनमें से कौन सी व्यवसायिक क्रिया है, which of the following is business activity. इन चारों में से कौन सा बिजनेस एक्टिविटी है। ऑप्शन ए माल का क्रय विक्रय करना, परचेज सेल ऑफ गुड्स, मंदिरों में पूजा करना। सर मंदिरों में पूजा करना इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है और ना बिजनेस एक्टिविटी है। ग्राहकों के साथ धोखा करना, फ्रॉड विद द कस्टमर, ये भी बिजनेस एक्टिविटी नहीं है। सरसों के तेल में मिलावट करना <laughs> एडल्ट्रेशन इन मस्टर्ड ऑयल, ये भी नहीं है। ठीक है, तो क्या इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा ए, गुड्स को खरीदना और बेचना। क्योंकि आप अगर बिजनेस का आपको मीनिंग पता होगा तो बिजनेस का डिफिनेशन में ही कहा जाता है business is a activity of production, purchase and sale of goods and services for the purpose of earning profit. यानी प्रॉफिट कमाने के लिए किसी भी गुड्स का प्रोडक्शन करना और उसको परचेज और सेल करना ही बिजनेस कहलाता है। ठीक है, चलो आओ आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे बोला गया है उद्यमिता सहायता कर सहायक सहायता करते हैं, एंटरप्रेन्योर हेल्प इन। एंटरप्रेन्योर जो है वो हेल्प करता है आयात प्रतिस्थापन में, यानी इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन में। ये आपका सेट वन का रिपीटेड क्वेश्चन है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे। 27 नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है भारतीय उद्यमिता विकास संस्थान स्थित है, entrepreneur development institutes of India is situated in, ये आपका स्थित है अहमदाबाद में। कहाँ स्थित है? अहमदाबाद में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछ सकता है ये क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे। 28 पे बोला गया भारत की बेकारी की समस्या का समाधान निहित है, solution of unemployment problem of Indian lies in. यानी इंडिया में जितना भी अनएम्प्लॉयमेंट है, बेरोजगारी है, वो बेरोजगारी तभी खत्म हो सकता है जब इंडिया पे जगह जगह लघु उद्योग, कौन सा उद्योग? लघु उद्योग यानी स्मॉल इंडस्ट्री को एस्टैब्लिश किया जाए। जितना ज़्यादा स्मॉल इंडस्ट्री होगा उतने ही ज़्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा, नौकरी मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, जिससे जो भारत में बेरोजगारी है वो बेरोजगारी धीरे धीरे दूर हो जाएगा। और ऐसा तभी हो सकता है जब हम लोग इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा उद्यमिता, ज़्यादा से ज़्यादा एंटरप्रेन्योरशिप को अपनाएं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ए। 29 नंबर क्वेश्चन पे बोला गया है, यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन ऊपर हो गया, थोड़ा सा देख लीजिएगा। बोला गया है क्वेश्चन पे आर्थिक क्रियाएं, एक फॉर्मूला पूछा economic activities is equal to. तो आप सभी लोगों को पता है, आपने बिजनेस स्टडी में बहुत ही बहुत ही बार इस क्वेश्चन को पढ़ा होगा कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में तीन एक्टिविटीज़ आता है। कौन कौन आता है? इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में बिजनेस आता है, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, पूछा गया था economic activities is equal to business plus profession plus employment, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, चलो आओ थर्टी नंबर पे आते हैं। थर्टी नंबर पे बोला गया अभिप्रेरणा साधनों के निर्धारण का आधार होना चाहिए, dot dot dot. Motivation means should be determined on the basis of. Motivation का मतलब होता है किन किन किस तरीके से मोटिवेशन करना, सामूहिक, व्यक्तिगत, कृत्य, यानी कि ग्रुप मोटिवेशन होना चाहिए, इंडिविजुअल्स मोटिवेशन होना चाहिए, जॉब मोटिवेशन होना चाहिए, या ऑल ऑफ दिस। तो देखिए जी, एक मोटिवेशन में इन सभी क्वालिटी का होना चाहिए, सभी मोटिवेशन का होना आवश्यक है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे। निम्नलिखित में से नवाचार की अवस्था कौन सी है? Which of the following is a stage of innovation. एक इनोवेशन में इन तीनों अवस्थाएं, इन तीनों अवस्था पाया जाता है, ये तीनों स्टेज पाया जाता है। पहला में बोला गया है, पहला में बोला गया है व्यवसाय विचारों की पहचान, आइडेंटिफिकेशन ऑफ बिजनेस आइडिया, बिल्कुल होना चाहिए। व्यवसाय का नियोजन, बिजनेस प्लानिंग, बिल्कुल होना चाहिए। परियोजना प्रतिवेदन का निर्माण, फॉर्मेशन ऑफ प्रोजेक्ट रिपोर्ट, बिल्कुल, ये तीनों क्वालिटी होना चाहिए, इसलिए इसका आंसर होगा डी नंबर। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे बोला गया उद्यमिता एक नवाचार कार्य है या स्वामित्व की अपेक्षा नेतृत्व कार्य करता है। उद्यमिता की यह परिभाषा दी जाती है, यानी किस साइंटिस्ट ने, किस एंटरप्रेन्योर ने ये कहा है कि entrepreneurship is innovative function, this is a leadership rather than a ownership. This definition of entrepreneurship has been given by, ये दिया गया था आपका ऑप्शन बी, जोसेफ सिम्पुल्टर, जो जो जोसेफ सुम्पीटर, इसने ये डेफिनेशन दिया था। देखिए बीएसटी इकोनॉमिक्स और ETP में इस तरीके का क्वेश्चन देखने को मिलेगा कि किस साइंटिस्ट ने कौन सा डेफिनेशन, कौन सा परिभाषा दिया था। तो इस तरीके का क्वेश्चन आप लोग थोड़ा सा याद करके जरूर रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं थर्टी थ्री नंबर पे उद्यमिता सहायता है, एंटरप्रेन्योरशिप असिस्ट किस चीज़ में मदद करता है? ऑप्शन ए गरीबी उन्मूलन यानी पॉवर्टी एलिमिनेशन, गरीबी को कम करने में एंटरप्रेन्योर हेल्प करता है, बिल्कुल करता है सर। आर्थिक विकास इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बिल्कुल करता है सर। पूंजी निर्माण कैपिटल फॉर्मेशन में बिल्कुल करता है सर, तीनों में करता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे बोला गया है थर्टी फोर पे भारत में विदेशी उद्यमिताओं की भूमिका है, role of foreign entrepreneurs in India. याद रखना भारत का जो एंटरप्रेन्योर्स है उस एंटरप्रेन्योर्स को काफ़ी हद तक सपोर्ट करना, काफ़ी हद तक भारत के उद्यमिता को बढ़ाने में विदेशी उद्यमिताओं ने बहुत योगदान दिया है, यानी पॉजिटिव, पॉजिटिव इम्पैक्ट उन लोगों का पड़ा है, सकारात्मक प्रभाव। और ये जो है ये सेट वन का रिपीटेड क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे, सबसे व्यापक क्षेत्र है, द मोस्ट वाइड स्कोप। तो आपको सबको पता ही होगा कि इन चारों में से सबसे बड़ा एरिया किसका होता है जी, बिजनेस का होता है। क्योंकि आपको अगर बिजनेस स्टडी में याद होगा, मैंने आप लोगों को पढ़ाया है कि बिजनेस के अंदर ही जो है इंडस्ट्री भी आता है और बिजनेस के अंदर कॉमर्स और ट्रेड भी आता है। तो बाकी ए बी सी जो है ये तीनों जो है ये तीनों एलिमेंट्स हैं, ये तीनों ब्रांचेस हैं बिजनेस के। ठीक है, और सबसे बड़ा वाइड स्कोप, सबसे बड़ा व्यापक क्षेत्र एक व्यवसाय, एक बिजनेस का होता है।
ठीक है, चलो आओ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 में पूछा गया उद्यमिता विकास कार्यक्रम प्रदान करता है, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम प्रोवाइड, क्या प्रोवाइड करता है? स्वरोजगार, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करता है, बिल्कुल। पर उद्यमिता कौशल में वृद्धि, increase in skill of the entrepreneur, बिल्कुल। प्रशिक्षण, शिक्षण एवं प्रशिक्षण, एजुकेशन एंड ट्रेनिंग, बिल्कुल सब प्रोवाइड करता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है और मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 37 पे। 37 पे बोला गया लघु उद्योग विषय है, small industry is a subjects of. मैंने अभी अभी आप लोग को आगे में पढ़ाया था कि इंडिया में जितने भी स्मॉल इंडस्ट्री है उस स्मॉल इंडस्ट्री को चलाने का जिम्मा राज्य सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट का होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 38 पे। यहाँ बोला गया है उद्यमिता होता है, एंटरप्रेन्योर्स इज, एंटरप्रेन्योर कौन होता है? साहसी होता है, बिल्कुल होता है। जोखिम लेने वाला होता है, बिल्कुल होता है। मैनेजर होता है, बिल्कुल होता है, सब होता है। ठीक है, एक उद्यमिता में ये सारे गुणों का होना आवश्यक है। तो इसका राइट आंसर होगा option D, all of these. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 39 पे। बोला गया है भारत में उद्यमिता का भविष्य है, for the future of entrepreneurs entrepreneurial in India is. Bharat में, भारत के अर्थव्यवस्था को, भारत के इकोनॉमिक के डेवलपमेंट के लिए ETP का होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और भारत में इसका भविष्य उज्जवल है, यानी कैसा फ्यूचर है तो सर ब्राइट फ्यूचर है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक विकास की विशेषताएं हैं? Which of the following is a characteristics of economic development. तो याद रखना इकोनॉमिक डेवलपमेंट में ये सभी क्वालिटी का होना जरूरी है। पहला, निरंतर प्रक्रिया, कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है ये। उत्पाद, उत्पाद साधनों का उचित विदोहन यानी proper utilization of factors of production होना चाहिए। जीवन स्तर में सुधार, employment, improvement of standard of living, सब होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर होगा डी। आई होप आपको पूरा वीडियो का हर एक क्वेश्चन समझ में आ गया है। कोई भी क्वेश्चन में डाउट होगा वीडियो के कमेंट बॉक्स पे कमेंट करना। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई क्वेश्चन का गलत आंसर है तो भी मुझे कमेंट करके उन सारे क्वेश्चंस को बताना। जो भी क्वेश्चंस आपने जिसका भी model paper का वीडियो नहीं देखा है तो कम जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर के एक एक करके आप लोग सारे वीडियोज़ को जरूर देख लेना। इसके बाद अगर आप लोग को कोई भी दिक्कत होता है, कोई भी परेशानी होता है तो बेझिझक वीडियो के कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके मुझसे जरूर पूछना। और हाँ, मन लगा करके सेमेस्टर term 1 का एग्जाम्स का तैयारी करो। 7, 8 और 9, 7 तारीख से एग्जाम्स होने वाला है। तो जितना भी आप लोगों का term 1 का model paper का सेट है सबको अच्छे तरीके से सोल्व करना, सबको अच्छे तरीके से जरूर देख लेना। ठीक है, चलो एग्जाम का अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करो। कुछ देर के बाद मैं आपको ETP का सेट 3 का वीडियो भी डाल देता हूँ। ठीक है, चलो बाय बाय, टेक केयर।